नमस्कार दोस्तों, Steady Point and Career Center में आपका फिर सेखबर स्वागत है दोस्तों आज की सी फीडियो में हम बात करेंगे टेली प्राइम के भारे में दोस्तों टेली प्राइम एक अकांटिंग सॉफ्टियर है टेली प्राइम रिलिस होती ही टेली का स्ट्रक्शर पूरा बदल चुका है टेली प्राइम में टेली की उप्योग को और भी आसान मना दिया गया है जिससे यूजर को कोई भी रिपोर्ट देखने में आसानी होगी और related report एक ही जगह पर generate कर सकते हैं दोस्तों यदि इसे दूसरे सब्दों में कहें तो Teleprime Tele Solution Company का ही product है जिसमें आपको एक user face, नए user face experience, एक new look और additional और कुछ बहतरीन features देखने को मिलेंगे दोस्तों Teleprime की view की बात की जाए तो Teleprime में screen view में भी बदलाव किया गया है जैसे कि आपको screen में दिखाया जा रहा है TeleRP9 में yellow और green कलर में generate, डिस्पले होती है और Teleprime में white और blue कलर का डिस्पले होता है इसे तरह voucher creation screen में भी कलर में बदलाव किया गया है जो के काफी अच्छे interface है वा काफी good looking है दोस्तों Teleprime की बारे में कुछ जरूरी जानकारिया जो आपको होनी ही चाहिए सबसे पहला नमबर जो पहले ही TeleShotter का उप्योग कर रहे है उन्हें Teleprime खरीदने की आविशक्ता नहीं है उन्हें Teleprime डाउनलोड करके इंस्टॉल और अपडेट करने की जरूरत है नमबर दूसरा Teleprime में वर्क करने के लिए Company option पर क्लिक करके या फिर F3 बटन प्रेस करके Company open करे Company migrate होने से पहले backup का option डिस्पले होगा पहले backup लेना सही है और यदि backup पहले से लिया गया हो तो migrate पर क्लिक कर सकते हैं नमर तिसरा Teleprime में विस सभी reports प्राप्ती की जा सकती है जो Tele ERP 9 में है वो report जनेरेट करने का तरीका भिन और सरल है नमर चौथा Teleprime किस date पर रिलिस हुआ Teleprime 9th November 2020 यारी की 9 November 2020 को रिलिस किया गया है जिसे आप अपने computer ये laptop में TeleSolution.com की website पर जाकर सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं और अगला महत्रपुर्ण Teleprime इंस्टॉल करने के लिए आप TeleSolution.com की website पर जाके इसे इंस्टॉल कर सकते हैं चले दोस्तों आपको Teleprime डाउनलोड करने का प्रोसेस बताते हैं सबसे पहले आप अपने Chrome ओपन करिए जहाँ पर आपको सर्च करना है TeleSolution.com TeleSolution.com पर जाते ही आप डाउनलोड बटन पर क्लिक करकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड करने की बाद आप इसके सेटफ फाइल को Runist Administrator की तौर पर Run कर सकते हैं और इसे फ्री में Education मोड में सीखने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों अभी आप सवाल आता है कि जिन लोगों ने TeleRP9 सीखा है ये फिट जो जाना भ्यास करते हैं तो कुछी महिनों में आप Teleprime को बहुत अच्छे से सीख सकते हैं और इसमें आसानी से काम भी कर सकते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में किवल इतना ही यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ और वीडियो पसंद आया हो तो कि पर इस वीडियो को लाइक जरूर करे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद